हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपकी अच्छे से चल रही होगी। साथियों, यहाँ पे एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है bihar ssc के द्वारा, और यहाँ पर हम लोग जानेंगे कि bssc इंटर लेवल परीक्षा कब होने जा रही है, साथ ही साथ कितना समय आपको मिलने वाला है एग्जाम का प्रिपरेशन करने के लिए, यानी समय जो कम बचा हुआ है उसको कैसे आप लोग को यूटिलाइज करना है। तो आइए सबसे पहले हम लोग इस नोटिस के माध्यम से सारी जानकारी को देखते हैं। अब जैसा कि देखेंगे साथियों, तो क्या हुआ था कि फॉर्म दिसंबर तक डेट बढ़ा करके भरवाया गया था। उसके बाद फॉर्म में करेक्शन को लेकर के अभ्यर्थी जब आयोग को मेल किए उसके रिगार्डिंग, तो आयोग ने मौका भी यहाँ पे दिया एडिट करने का, जो कि 18 फेब तक था। लेकिन बाद में फिर से आयोग ने डेट बढ़ा दिया, एक्सटेंड कर दिया, चूँकि एग्जाम डिले करना था आयोग को, तो 18 मार्च तक फॉर्म को सुधार करवाया गया और डॉक्यूमेंट्स उसमें अपलोड करवाया गया। हालांकि फिर भी कुछ कैंडिडेट्स का मैसेज आ रहा है कि सर और डेट बढ़ना चाहिए, तो ये तो आप सबकी गलती है कि लगातार 60 दिनों तक मौका मिला आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का, फॉर्म एडिट करने का, और इसके बाद भी अगर आप नहीं किए हैं तो अब इसी से पता लगता है कि आप एग्जाम का तैयारी कैसे करते होंगे, क्योंकि जब आपको एक एक इन्फॉर्मेशन इसका पता नहीं है। अगर आप चैनल से जुड़े होते तो ज़रूर आपको इन्फॉर्मेशन मिला होता कि कब फॉर्म एडिट हो रहा है। अब तो खैर डेट निकल चुकी है तो नहीं होगा, चूँकि यहाँ पे क्लोज दिखा रहा है। अब यहाँ पे हम लोग नोटिस देखेंगे जो जारी किया गया है कि क्या उसमें अपडेट दिया गया है। नोटिस देखने से पहले यहाँ पे देखेंगे कि हमने बताया भी था आपको कि इंटर स्तरीय भर्ती परीक्षा के लिए करना होगा इंतजार, चूँकि ये BSSC के परीक्षा में इंतजार को लेकर के ये न्यूज़ दिया गया था हिंदुस्तान का पेपर पटना संस्करण में, 3 माह बाद होगी इंटर स्तरीय परीक्षा, और यहाँ पे लोकसभा चुनाव के कारण अब परीक्षा बाद में ली जाएगी, उसके बाद ही होगी। और यहाँ पे द्वितीय चरण यानी यहाँ पे जो द्वितीय इंटर स्तरीय भर्ती है इसके लिए ये अपडेट दिया गया था कि चूँकि प्रथम का काफ़ी समय लग गया था, लगभग 10 साल होने जा रहा और लगभग 22 में क्लियर हुआ, 8 सालों में ये क्लियर हुआ भर्ती। तो लगातार छात्र का यही क्वेरी था सबका कि क्या इसमें भी ऐसा टाइम लगेगा। तो देखिए ऐसा नहीं है कि इतना टाइम लगेगा, क्योंकि सीजीएल थ्री आप देखेंगे हाल ही में, हालांकि उसमें कोर्ट केस को लेकर दिक्कत हुआ तो समय थोड़ा सा लग गया, लेकिन फिर भी आ, कम समय में ही वो कंप्लीट हुआ भर्ती। तो ये तो दिया गया था पेपर में कि आपका एग्जाम डिले होगा। अब नोटिस के माध्यम से देखेंगे तो और सारा चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा यहाँ पे। अब जैसे कि देखेंगे यहाँ पे तो आज का डेट है 1 अप्रैल 2024 और यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इंपॉर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग जीरो एक स्लैश दो हज़ार तेईस। तो आइए इसको डाउनलोड करते हैं और ओपन करके फिर इस नोटिस के माध्यम से हम लोग जानते हैं कि कितना समय आपको मिलने जा रहा है इंटर लेवल भर्ती परीक्षा में। तो देखिए ये नोटिस है। अब आप यहाँ पे सोच रहे होंगे कि ये जो नोटिस है ये तो इंटर लेवल से है नहीं, तो देखिए यहाँ पे सारा चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा इस नोटिस के माध्यम से ही। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे तो आवश्यक सूचना है और देखेंगे तो 1 अप्रैल 2024 आवश्यक सूचना, और यहाँ पे दिनांक 16/3/2024 को माध्यम से विज्ञापन संख्या एक स्लैश दो हज़ार तेईस।
पद आशुलिपिक यानी स्टेनोग्राफर का व्यवहारिक परीक्षा में अर्हता के आधार पर दो सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्रों की समीक्षा हेतु दिनांक तीन अप्रैल से चार अप्रैल तक आमंत्रित किया गया था। दिनांक तीन अप्रैल एवं चार अप्रैल को प्रमाण पत्रों की समीक्षा हेतु निर्धारित कार्यक्रम अपरिहार्य कारणों से अगले आदेश तक स्थगित की जाती है। आवश्यक अपेक्षित अनुमति प्राप्त होते ही प्रमाण पत्रों की समीक्षा के पुनः आयोजन की तिथि घोषित की जाएगी और इसके लिए निर्देश दिया जाता है कि आप वेबसाइट का अवलोकन करते रहें। तो देखिए, इस नोटिस के माध्यम से क्या जानकारी मिलती है। देखिए, अभी क्या है कि इलेक्शन का प्रोग्राम घोषित हो चुका है और सारे अधिकारी कहीं ना कहीं इलेक्शन के कार्यों को लेकर, चाहे वो ट्रेनिंग की प्रक्रिया हो, आ, मतलब पूरे तरीके से उनको इन्वॉल्व कर लिया गया है इलेक्शन के कार्यों में। और चूँकि आप सबको पता है कि जो इंटर लेवल जो BSSC है, तो BSSC में आपका कर्मचारी की पहले से ही कमी है, तो इसमें क्या किया जाता है कि कुछ दिनों के लिए बीपीएससी के जो अधिकारी होते हैं उनको यहाँ पे इंक्लूड कर लिया जाता है स्पेशल कार्यों के लिए, जैसे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो गया, ये सब हो गया। तो वो तो ऑलरेडी अब इलेक्शन के कार्यों में बिजी हैं, तो फिर यहाँ पे भी नहीं आ पाएंगे। तो देखिए, कहीं ना कहीं इलेक्शन के कारण की वजह से जो ये चीज़ें स्थगित हो रही हैं और इसका सीधा इफेक्ट पड़ रहा है लोकसभा चुनाव का, जो कि निर्धारित है पहले से। तो जो इंटर लेवल की भर्ती की परीक्षा है, जो पेपर के न्यूज़ था कि इलेक्शन बाद ही होगी, तो बिल्कुल आपका अब ऐसा नहीं है कि इलेक्शन के बाद दो तीन महीना और समय लग जाएगा। देखिए, आपका लेटेस्ट जो एग्ज़ाम का डेट होगा वो जून लास्ट वीक में या जुलाई के फर्स्ट वीक से आपका एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा, क्योंकि जब इलेक्शन ख़त्म होगा तो चार जुलाई तक, चार जून तक यहाँ पे काउंटिंग होगी। चार जून तक क्लियर हो जाएगा सारा चीज़, और सारा चीज़ क्लियर होने के बाद से आयोग अपना चूँकि सेंटर को लेकर के अभी से ही अपना तैयारी कर रही है, सारा प्रक्रिया चल रहा है एग्जाम को लेकर के, और जैसे ही इलेक्शन खत्म होगा तो सेंटर अलॉटमेंट कराने के बाद एक डेट आपको घोषित कर दिया जाएगा और एक महीने का समय दिया जाएगा आपको कि इतने तारीख से एग्जाम हो रहा है। तो आप सबका क्या टारगेट होना चाहिए कि अभी से आप तैयारी में लग जाएं, और जो सिलेबस है जिसमें आपका सीजीएल का भी सेम है और सीजीएल का भी भर्ती आ रही है, इसके अलावा दरोगा की भर्ती आएगी, तो अभी से आप तैयारी करेंगे तो इलेक्शन बाद बहुत सारी भर्तियाँ आपके पास होंगी, लेकिन उसके लिए आपको तैयारी अभी से करना होगा। तो जैसे पचास रीजनिंग हो गया, पच्चीस मैथ हो गया, पच्चीस साइंस हो गया और पचास जनरल अवेयरनेस हो गया, जिसमें बिहार करंट अफेयर और बिहार स्पेशल भी रहता है, और पंचायती राज से खास करके क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना है और सिलेबस को ध्यान में रखते हुए प्रैक्टिस सेट लगाइए, तैयारी करिए और सिलेक्शन लीजिए। तो ये अपडेट था, बाकी अपडेट्स के लिए चैनल से जुड़ रहे हैं। उम्मीद है कि आप सब अच्छे से तैयारी करेंगे और इस बार आपका सिलेक्शन होगा। धन्यवाद।